प्रमु कति थी हमारे नेता देश की नेता और जो आज केवल और केवल महाराश्टा की पवित्र भूमी को चत्रपती शिवाजी महाराज की इस पवित्र भूमी को आज नमन करने के लिए खास करके आज सांगली की इस पवित्र भूमी को नमन करने के लिए यहां पे आये है वो हम सब के नेता देश के लोकसभा के विरोधिपक्ष नेता आदरनियर राहुल जी गांदी जी यहां पे उपस्तित आज अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमीटी के अध्यक्ष हमारे सब के नेता और जिनके नेतरुतों में आज कॉंग्रेस पार्टी में हम सब कारे करता काम कर है आधरनिया मलिकर जुनखरगे जी हमारे महरास्ट चके और देश की नेता अधरनियाश चंद्र जी पवहर साथ यहापे उपस्तीद महारास्ट के ओल इंडिया कॉंग्रस कमीटी के प्रभारी केलाव और हमारे देश के नेता अधरनिया रमे चैनेतला जी यहाँ पे उपस्तीत पूर्व मुख्य मंत्री अधरनिया शुशिल कुमार शिंदे साथ हमारे नेता अधरनिया मुकुल वास्तिक साथ हमारे नेता अधरनिया नाना पटोले साथ महाराष्ट प्रदेश कॉंगरेस कमीटी के अध्यक्ष आधरनिया हमारे नेता बालासाहिप थोराज जी पुर्व मुख्यमंत्री आधरनिया पुरतुराज चवान साथ और कोलापूर के हमारे सांसद आधरनिया चतरपती शाहु महाराज राष्ट्रवधी के स्टेट के नेता अधरनिया जैन पाटिल जी यहाँ पे उपस्तित अधरनिया सांसद रजनी पाटिल जी यहाँ पे उपस्तित हमारे सांगली के सांसद विशाल पाटिल जी बंटी पाटिव जी और हम सब के बुजूर के नेता सांगली जिल्ला के हमारे नेता अधरने मोहंडो कदम दादा उपस्तित यहाँ पे विरुधी पक्ष नेता अधरने विजय वड़ेटिवार जी अधरने नसीन खान साब अधरने मानिकराव ठाकरे जी उपस्तित सब सांसद हमारे विश्व इदला के कुलोपती डॉक्टर शिवाजी राओ कदम साथ सब सांसद सब MLA पूर्व मंतरी उपस्तित भाईयों और भेनों मुझे बहुत खुशी की बात मैं बहुत खुश हूँ और ये खुशी की बात है हम सब के लिए कि हम सब के नेता देश के नेता जो आज लोकतंतर की लड़ाई देश में हम सब के लिए लड़ रहे हैं आज वो लोक तंत्र की लड़ाई लड़ने वाले हमारे नेता अदरने राहू जी गांदी आज पाच सितंबर की ये शिक्षक दिन के इस समारों के लिए केवल सांगली की इस भूमी में हम सबके नेता अदरने पतंगराउ जी कदम साथ के आज लोकतिरत ये मेमोरेल का आज अ पत्र भूमी में आए हैं जिस तरीके से चक्थटर पती शिवाजी महाराज ने स्वराज की लड़ाई इस भूमें से महाराष्ट मरपुरी हिंदुस्तान में लड़ी थी और ये स्वराज़ जो है वो जनत का हमारा राज है आम लोगों का राज जह है उस तरह की लड़ाई आज हम देखरे की देश में आप लड़ रहे है वो सम्विदान बचाने के लिए लड़ रहे वो लोगों की लड़ाई लड़ रहे और हमें यकीन है कि जिस तरीके से चत्रपती शिवाजी महरास के माद्यम से हंदुस्तान में शुराज की लड़ाई की शुरूआत हुई थी उस तरीके से आज आपकी माद्यम से इस जो देश में हालाथ है महाराष्ट में जो हला थै आपकी प्रेजना से आपके नितरुतों में उसी की तरह के यसी लड़ाई हमारे कॉंग्रेस के कारे करता और देश की जनता आपकी नित्रुत्वे में लडाई लड़ेंगी आदिरने राहुल जी आज मैं बहुत ही खुश हूँ क्योंकि भावनिक हूँ क्योंकि पतंगराउ जी कदम साथ ये कॉंग्रेस पार्टी के सच्चे सिपाई थे यहाँ पे बैटे हुए महुंड़ों कदम जी ये कॉंग्रेस पार्टी के सिपाई थे इन्होंने 1960s और 70s से कॉंग्रेस की विचारधारा से सांगली डिस्टिक्ट में महाराष्टर में काम करने का शुरुआत किया पंडित Nedrov, आदर्णय श्रीमत्वी गन्धिर इंदरा जी गांदी आदर्णय राजीव जी गांदी यहाँ इसी भूमिके जिस से जन्मलिया सुर्गया यश्वंत्रवचवान साहब सुर्गिया वसंदादा, सुर्गिया गिश्वंत्रा, मोहिते भाउ इन सब की प्रेणा लेते हुए पतंग्राओ जी कदम साभ ने उनकी सारवजिनिक जीवन का प्रवायास सुरू किया आदरनिया सुने जी गांधी जी को और उनका एक उनका उनकी साथ खड़ी रही हमेशा उनके पीछे खड़ी रही और जब ही जब ही कॉंग्रेस पार्टी की सरकार महाराष्टा में बनी तो बैडन के माद्यम से कॉंग्रेस पार्टी के माद्यम से पतंग्राओ जी को महाराष्टा की लोगों की और जंता की सेवा करने का मोका मिला मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज जो स्थितिया आप देख रहे हैं यहाँ पर इस तालुका में इस कॉंस्टिटिउनसी पलूस करेगा हमें यहाँ की स्थिति एक जमाने में बहुत अलग थी यहाँ के अकाल की स्थिति थी जब अकाल पड़ा तब आदरने श्रीमती सुन्या जी गांडी हमारे इस किसान भाईयों को लोगों को उनके उनके दुख के समय पे उनके साथ खड़ी रही जब बार आई थी 2004 में और 19 में उसी दोरान भी आदरने श्रीमती सुन्या जी गांडी में चार में सुन्या जी गांडी वापिस यहाँ पे आई थी और हमारे लोगों के साथ खड़ी रही आदरने श्रीमती जोन्या जी गांडी जी का और हमारी परिवार का कॉंगरेस पार्टी का ये पिछले साथ साल का एक रिष्टा है और मैं बताना चाहूंगा जब मेरे पिताजी बिमार थे जब सिर्फ उनको पता चला कि मुंबई के होस्पिटल में मेरे पिताजी बिमार है और दूसरे दरन अधरे शिमती सुने जी गांधी पिता जी को मिलने डेली से मुंबई आई थी और हमारे परिवार के साथ उन्हें वक्त बिताया था ऐसा लग रहा था कि पिता जी सिर्व उनकी रहा देख रहे थे जब बैड़म आके चली गई उसके दो दिनों के बाद मेरे पिता जी चल बसे यह कहने का मतलब है रहुल जी कि आज इतना आप कॉंग्रेस पार्टी में उनका लगाओ था जब आप अध्यक्ष बने दे कॉंग्रेस पार्टी के वो उनका आखरी सफर था देली का उसके पाद देली में कभी वो सफर नहीं पाए आदर ने राहुल जी पिता जी का जन्म सीदे साधे किसान परिवार में हुआ वो उस गाओ के पहले दसवी पास विद्ध्यारती थे किसे में साथ रूम पर जाने का सहास किया एक तरक में तीन साल तक वो शिक्षक रहे और उसी स्कूल में रहते थे दिन में एक बार खाना खाते थे 1964 में चोटी सी रूम में उन्हेंने भारती विद्ध्यापिट का इस्टाबिलिश्मेंट किया और उनका एक ही सपना था कि ग्रामीन लोगों को बच्चों को किसानों को यहाँ पे इदर शिक्षा का माद्यम मिले गई साल वो शिक्षा कि क्षेदर में काम करते रहे लोगों का प्यार था अशिर Primattrach मोपती सांगली के लोगों का पलूसकड़े का वके लोगों का और वो चलते बसे आज अधरने इंदराजी गांदी यश्वंत्रा उचवाट इन लोगा का यश्वंत्रा मुहिते भाव का भी उनको बहुत सपोर्ट बिला और उसकी बाद्यम से वो राजनीती में जैसे आए तब यहाँ पे उनके काम करते चले मुझे कहना है कि 1978 में जब इंदराजी का कॉंग्रेस और कॉंग्रेस की स्प्रिट होई थी तब सांगली जिल्ले से सिर्फ दो ही लोग इंदराजी गांदी के साथ खड़े थे और वो थे मोंडा कदम और पतंगराव जी कदम और ये हमारे परिवार का एक एक रिष्टा रहा है गांदी परिवार से और कॉंग्रेस पार्टी से आज राहू जी मेरी हिंदी देने के मौका आज पहली बार मैं आपके सामने हिंदी का भाशन कर रहा हूँ Youth Congress का अद्दिक्ष्टा तब मैं करता रहा मैं इतना ही कहना चाहूंगा आज कि ये जो आज की राली है राउ जी ये इस राली की माद्यम से पूरे सांगली में नहीं महाराष्ट में आज एक महौल बनने वाला है और जिस आप विरोधी पक्ष नेता बनने के बाद हम आपकी कड़ी मेहनत देखते हैं आप भारत जोड़ो यातरा चले देश के गरीबों के साथ किसोनों के साथ मजदूरे के साथ हमारे इन सांगली के भाईों के साथ आप चले और ये जो लोग तंद्रकी और ये जो सम्विधां की लड़ाई बचाने की आप लड़े हैं हम आपके साथ खड़े हैं जब मेरे पिताजी का ध्यान हुआ राउल जी उनको स्टेट फूनरल दिया गया उन्हें ने स्टेट के पुलीस लोगों ने मुझे भारत का जिंडा दि का और वो कॉंग्रेस पार्टी का जंडेल लगते हुए आज अधिर श्री मती सुन्या जी गांदी खर्गेस साब और सब की साथ के और आश्रीवाद से मैं सांगली में काम कराऊं मेरा जी ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहूंगा मैं इतना कहना चाहूंगा आज यहां प सब्सक्राइब करना चाहूंगा मैं अधार देना से काम के लो अरो गेक्षेतरा से कुछी सिंचन ताकरी टेंबूचा माते मतासे यह जिला लगते आदार दिला हाज जिला जो महाराश्चा तनी हिंदुस्ताना और तनी जर्कोला आज तेची खरब पोट्स पाउती तुमी सब्सक्राइब करना चाहूंगा जो हमेशा हमारे साथ रहे परिवार के साथ रहे उनका मारगदर्शन पिताजी को भी था और पूरे आज कॉंग्रस पार्टी को और मुझे एक यूद कॉंग्रस के कारेकरता के रूबसे मिलडा है अधरने पौर्प साथ यह हमारे पिताजी के साथ और भारती देभी दहपीट और यह कॉंस्ल्स पार्टी के साथ मेरे कदम फै EVERY ने शुशिल कॉमर चिंदे जी रमैस चे नितला साथ और अधरने नाला पटोले जी और थोराज साफ ये सब नेताओं का बहुत बहुत शुक्रा मैं कहना चाहूंगा क्योंकि पिताजी गिन जाने के बाद इन सब नेताओं ने बहुत मुझे संभाला थोराज साफ नाना पटोले साफ शिंदे साफ ने मुझे संभाला सब नेताओं ने मुझे आदार दिया इस भीड को नमन करने के लिए यहां पे इस भावना को आज रखने के लिए आज बड़ी ता यहां पे आए मैं बहुत बहुत दन्या वगर तुम्चा सग्रान चे आज मी खूप मजे तुम्चे जा गोश्टी चे अपन वाट आतुरते ले वाट पातो तो तुम्चे खूप मना बस उन अबार मनतो खूप खूप प्रेम तुम्चे सग्रानीत साहिबान वर के लगत हैज प्रेम माला द्या वी शपद यतो आज माजा वडलान ची कि या पलूस कड़ेगाँ चान महराश्टा अन सांगली चा लोकन ची साहिबान चा विचावर अन कॉंगरस पक्षा च चारम मी सेवा करत रही ओड़स आज याटिकानी सांगतो आनी माजे मनों को थंबातो जै हिन जै महराश्टा